कोरोना महामारी से बचने के लिए वैक्सीन ही एक मात्र उपाय है लेकिन देश में वैक्सीन की काफी कमी हो रही है विपक्ष सरकार से लगातार देश में हो रही वैक्सीन की कमी को लेकर सवाल पूसता रहता है दिल्ली, तमिलनाडू, राजस्थान, उरिशा, पश्टिम बं वैक्सीनेशन पॉलिसी को लेकर सवाल उठाए केंद्र सरकार को फटकार लगाते हुए सुप्रीम कोट ने कहा है कि 18 से 44 साल के उम्र के लिए लागू मौजूदा वैक्सीन नीती तरक हीन और मनमानी है अदालत ने ये भी पूछा कि आम बजट में वैक्सीन के लिए जिन 35,000 करों रुपे का एलान हुआ था उनका इस्तमाल यहां क्यों नहीं किया जा रहा ऐसे में सुप्रीम कोट ने अब केंद्र की वैक्सीन नीती का पूरा हिसाब किताब मांगा है अब केंद्र को बताना होगा कि उसने कब-कब वैक्सीन खरीदी है पूरे देश में वैक्सीन ल पास इंटरनेट नहीं है, मोबाइल फोन नहीं है, ऐसे में वो रेजिस्टेशन कैसे कराएंगे और उनको वैक्सिन कैसे लएगे, अब इक लिए इस वीडियो में इतना ही, ज्यादा अपडेट्स के लिए सब्सक्राइब करें, अथम न्यूस धन्यवाद.